लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें हलो पुली स्टेशन क्या मैं इंस्पेक्टर खान से बात कर सकती हूं हाँ खान साब मैं चान की बोल रही हूं आप फॉरण मेरे घर आजाएए यहां बड़ी मुसिबत आन पड़ी है मैं आप या रहा हूं थैंक यू तोर दो तरवादा कि इस अधर ने मेरी इसद लुड़ ली और बुझे इसने कहीं करी चोड़ा आपा अधर्यों अधर्यों प्रूल जचलो इस आदमी गढ़ागर पुलिस देशन लेचलो कि तमाम गवाहों के बैयानात और डाक्टरी रिपोर्ट की बिना पर ये अदालत मुल्जम गिर्दारी लाल को एक नावालग लड़की सबीना पर बलादकार करने के जर्म में आई पी सी के दफ़ा तीन सो च्छे अक्तर के तहट साफ साल कायद बामुशक्त की सजा देती है जलो कोई तुमसे मिलने है हाँ मुझसे मिलने कोन आएगा यहां तो कोई नहीं है पुराने संबंद इतनी आसानी से नहीं तूटे सेट गिर्धारी लाल अच्छा तो तुम हो जब से तुम जेल आये हो मेरे दिन रात पेचैन हो गए है यही सोचते रहती हूँ कि गिर्धारी लाल जी को जेल में कोई तकलीफ तो नहीं तुम मेरी तकलीफ को बारे में सोचेगी है अरे क्यों बेवकूफ बना रही है मुझे तु तु यह देखने आई होगी कि अगर कुछ तकलीफ कम हो तो और बढ़वात हो नहीं नहीं गिर्धारी लाल मैं तो तुमें खुश खबरी सुनाने आई हूँ वो जो तुम्हारी बिल्डिंग थी ना वो तोड़ दी गई है क्या और वो तेरी कांधी वली वाली जमीन बांगरा कुरला कॉंप्लेक्स वाली तेरी सारी जाइदाद में नेलाम करवा के आई हूँ कमिनी तोखे बाजान मैं तेरी जान ले लूगे अगर आज मुझे गाली दे तो मैं तेरी जान ले लूगी उस दिन वक्त तेरा था तुने अपने मन माने कर ली लेकिन आज आज वक्त मेरा है मैं तेरी हर शांस पर पहरा बढ़ा दूगी तेरा जीना हराम कर दूगी कोई नहीं आएगा तेरी मदद को तेरा साया भी नहीं, अपने को कर्मों को याद करके, अकेले ही रोती रहना, चाह, तड़ता रहे नंदिरों में, सड़ता रहे ए काली रादा, घजब हो गया अबे मिश्रा क्यों चिला रहा है, साली दारू गले में अटक गई अरे ये देखो, तुम्हारी जान तुम्हारे सीने में अटक जाएगी अपनी जानकी बहुत बड़ी निता बन गई है बंबय में अबे सठ्या गया है क्या, जानकी और निता उसकी फोटो आखवार में छपी है, ये, ये देखो देखो ये तो सची मुची जानकी है ये तो जानकी है ये तो जानकी है ये तो जानकी है नमस्ते जेट जी बहुत तु, कहीं मैं सपका तो नहीं देख रहा अरे नहीं रे, ये अपनी जानकी तो है हाँ, हाँ, अभी अभी आपी के खुनका रहे थे भापी हाँ, मुझे पता चला मुझे पता चला कि आप लोग मुझे याद कर रहे इसलिए तुम्हे फोरण चेली आई और जेर जी, सब कुछ ठीक टाक तो है कुछ ठीक नहीं है बहू ये जीना भी कोई जीना है क्यों मासी, जेर जी को शराब नहीं मिलती अरे सराथ के लिए भी गुड चाहिए बहू कुछ नहीं बजा बहू सारे खेद बिग गये और मेरा मागान पे सावकान ने निलाम करा दिया अरे रे रे मेरे होते मेरे देवर और जेर जी की ये हालत मैं नहीं देख सकती मैं आप लोगों को अपनी साथ ले जाती लेकिन क्या करूँ, मुझे पूरी राजी का टूर करना है ऐसा कीजिए आप लोग बंबे आ जाएए सब ठीक हो जाएगा अब एशा के लिए आजाएए आपका मकान तो अभी है ना अहां है उससे बेश लिजे मैं बंबे में आपको कोई बिजनस शुरू करवा दूगे अभावी में बंबे मैं भी आजाओ हाँ जरूर क्यों नहीं मेरे लिए जैसे जेट वैसे देवर दोनों में कोई फर्क नहीं अच्छा नमस्ते बंबे में मैं आके रहा दिखूँए अच्छा अरे काली और मिश्या तुम दोनों की तो निकल पड़ी है निकल नहीं पड़ी तौड पड़ी जानकी देवी ओ जानकी देवी ये दुईनों भूत आपके बंगले के बाहर खड़े आपका पता पुछत रहे पवुरानी ये कैसे लोग आपने यहां रख छोड़े है प्रणाम भावी जी ये दुईनों कौन है अरे आपने सुना नहीं ये मुझे बहुरानी क्या रहे है ये है काली चरण जी मेरे स्वर्वासिपदे के बड़े भाई और ये है मेरे पती के मित्र मेरे तेवर जी श्री अशोक मिश्रा तो यही है वू दोनों महानस्तिया जी हाँ रुपे लाए है ना जी जी हाँ वहू रामी जैसा तुमने कहा था मैंने बिल्कुल वैसे ही किया मकान बेजिया सारे रुपे ले आया बहुत अच्छा कि आपने गौरी शुंकर जी जरा यहाई आ आ गए ऐसा कीजे इने ले जाए और इनका कल्यान करतीजी समझ गए समझ गए चलो जजमानो लेकिन हमारे रहने सैने और खान पान का इंतजाम भी अरे वह हमरे जिम्मे में है भूबडटकर खान पान कराएंगे बलिके बक्रे की तरह अरे नहीं नहीं डरो मत हम सुद्ध साकारी है मास में ही खाते पैसे भी कुट्टे का मास कौन खाएगा अरे काली दादा अकमाल हो गया यह जानकी ने हमारे सारे गुना भुलाकर हमारे लिए शांदार मिठाई की दुकान खुलवा दी बोलो अरे अकेली पल गई है जरुरत बंद है इसलिए हम को भुलाया है मतलब के चड़िया खुद ही पिंजरे में फथ रही है हौँ हुआ आए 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 यह मिठाई क्या भाव है भाइँ यह मिठाई साव रुपईया किलो नेचे यह वाली हसी रुपए किलो है ये, क्यों भाई, महेंगे वाली मिठाई नहीं रखते, दो हजार रुपय किलो वाली दो हजार रुपया, दो हजार रुपया, ये खीमत मिठाई की नहीं, इस शक्कर की है इस शक्कर को मिठाई पर लगाओ, और बेचो दो हजार रुपय किलो इस शकर में ऐसा क्या है? अरे भई शराब में ऐसा क्या है? जो शराब भी घर बेच के पीता है जल्वा है जल्वा हाँ, क्या भाव है? अरे छोड़ो भाव को पहले तुम बेचो तमाओ मैं आके वसूल कर लूँगा भाव अजीव लोग है बंबई के माल देते हैं और पैसे भी नहीं लेते मैं ज़रा थोड़ी थोड़ी लगा दू मिठाई के मूँपे ये शकर बड़ी महंगी है क्या भाव लगा है मिठाई का? कौन सी मिठाई चाहिए? महंगी या सस्ती? महंगी पहले चक्षने दो विष्रा? ये उपर सफिद क्या लगा है? अरे यही तो है वो क्या नाम बताया था इस हल्वे का? जल्वा जल्वा है जल्वा ये लो चक्षो थू नशिली दवाईों का धंडा करते हो नशिली दवाई? तो हम क्या करेंगे? तुब लोग साफ सुफाई करोगे मैं गल्ला सा मालूँगा और हल्ला करूँगा हल्ला का मतलब मालूम है जाओ कड़े साफ करो हाई हम कड़ा ही साफ करेंगे अभे पागल हो गया है बुलाओं पलीस को नहीं जेल नहीं जाना है तुजो बोलेगा हम साफ करेंगे बोल क्या साफ करना है अरे इस्पेक्टर साब आईए ये नशीली दवाउं का धंदा करता है पकड़ लो इसे मुझको नहीं इनको आईए अंडर आईए मालिक ये है दुकान के पर इस्पेक्टर साब ये शकर में इसी आदी नहीं दी थी इसी नहीं दी इै इस्पेक्टर साब याद भी जूट बोलना है मैं तो इन दो लो की शकर पेली बार देख रहा हम पकड़ लें अरे इप क्या करेंगा Khusboh अरी तेरी मम्मी नहीं आई Khusboh आज जरूर आएगी, आज पेडंस्टे है न आज तो आएगी ही मेरी मम्मी Khusboh Roman नहीं बिटिया अंकल आए है उंकल अंकल लेकिन मम्मी क्यों नहीं आए आज पैंस कियों से है, मैं उन से कभी नहीं बोलूंगी अरे ना बिटिया ना, अपनी मम्मी पर गुसा नहीं करते, तुम्हें तो खुश सोना चाहिए, कि तो हर मम्मी स्रिफ तो हरी मम्मी नहीं, अरे उन तो हजारों लाखों बे सहरा लोगों के भी मम्मी है, नहीं, मेरी मम्मी सिर्फ मेरी मम्मी है, आज मुझे उन से कितनी सारी मांगनी थी अरो तो हम कब बोला का चाहिए तुम्हें आज के लिए हमें अपनी मम्मी समझ लियो अरो तुम कहो तो सारी वाड़ी पहन के जानकी बन जाए है है हसी अपनी बिटिया हसी अब बोला बोला का चाहिए तुम्हें आज खूब घूमना है और नई कपड़ी भी करी जख खख। जब सक करेंगा अरी अरी? इसाफ आप ये आव Rhag 기네 यहां और इस हालत में बहुत तो मुझे मरवा ही देती है अगर उसका बस चलता तो लेकिन तू यहां कैसे तू तो गाउ में था अरे भाईया हम भी एग औरत के सताय में यह मेरे दोस्त है काली चरम और काली दादा ये मेरे मौसेरे भाई हैं सेड़ गिरधारी लाग बंबई में एक छत्र राज है इनका था भाई साथ वो कौन है जिसने आप जैसे धर्मात्मा की यह हलत की है जानकी जानकी तुम जानते उसे पहले सिर्फ उसे जानते थे उसका असली रूप यहां पैशाना बड़ी खतरनाक औरत है उसी ने हमारी ये दुर्दशा की है अशोक मैं जानकी को नहीं छोड़ूँगा और तुम लोगों भी तुस्से बद्र लेना है ना मुझे तो उसका खून पीकर ही शानती मिलेगी सेड़ जी तो ठीक है मैं आपने मुकादम बंसी से कहकर तुम लो हम जानकी को जिन्दा नहीं छोड़ेंगे हाँ कल सूरज उगने से पहले जानकी मर चुकी होगी करता है खालाएं, खालाएं, एालाएं... ।ालाएं, बेघर्दाइं... ।ालाएं, hoş look... ।ी he Kgent! तेली प्रहा है लागाद झाल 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 गोरी शंकर जानके, जानके ममी अरे बैटी हम तन एक देर से पहुचे, परना हम यहालत कभी नहीं होने देते, कान थे वो लोग गोरी शंकर जी, आपके जजमान और उनके गुंडे, रात भार हरम जादन का हम धूनत रहे, हाथ नहीं लगे, मगार हम उन सालों को छोड़ेंगे नहीं, ढूप मरो, ढूप मर को नहीं मार सके, शरम करो, ए, शरम करो, सिर्ट जी वो घुंडा गोरी शंकर आ गया, वरना जानकी को तो हम मारी चुके थे, हाँ, सिर्ट जी जानकी को मारी चुके थे, शुक तूड़िया पहलो तुम लोग, भाई साब, हम ठेरे गाउं के आदमी, हमें ज्यादा अकल का, अब आप ही कहो हमें क्या करना है, तुम लोग कुछ नहीं करोगे, अब जो कुछ भी करना होगा, वो मैं करूंगा, मैं, जानकी, तुझे तो मैं खुद भी बहाराकार खटम करूंगा, कैसी हैं आप, गुद मारी डॉक्टर साब, जानकी देवी, दस पंदरह दिन, अभी और आपको हमारी देख रहे कि में रहने पड़ेगा, अरे काहे कंज उसी करतो डॉक्टर, दुचार महीने और कहो, दुचार महीने, ना बबा, जानकी देवी, जानकी देवी, क्या बाद रगू, बसी के मकान तोड़ने के लिए आएगे हैं मुन्सी पलेटी वाले, भूल रहे आएगेपकार महीने कार CPUります और आएगे यानकी देवी, चुचार महीने और रहेे हैं मुन्स, पिल्गत को अर्थे लाय wow offers üçवाराषी, झाल ही तोट हैं मुन्स, आएएगें साव crise काfed कि मैं यतितां सेक्षण हैं मुन्स, दुचार महीने धूल देख़, इहाएँ मुन मुबारक बाद उस दिन देना बंची, जिस दिन मैं जानकी को इस दुनिया से रिहा करतूंगा, हाँ, तो हम जान पर अपना घर बनाएंगे, और फिर जब हमारे बच्चे हो जाएंगे, तो… ए रुक, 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 कहा हुआ दादा, अरे ये तो अपनी खुस्बू लगत है, साथ में ये छोरा कौन है? बहुरा, ये गोरा गोरा चोरा तुह है, बहुरा लगत है, हम खुदा ही पता करत है खुस्बू बिटिया, क्या हुआ? रखता है, रखता है मेरे अंकल आ गए मैं क्या करूँ? तुम जाओ, छुप जाओ, जाड़ों के पीछे, जाओ, जाओ अरे कैसी हो खुस्बू बिटिया? मैं ठीक हूं अंकल, आप अकेले आए हैं या ममी भी आई है? अरे ओके पास बकत हो तब ना है, उतो सारा दिन जन्त की सेवा माही लगी रहा थे अरे गोरा-गोरा छुगरा कौन ते तो अरे साब? कौन अंकल? मैं तो यहां अकेली हूं अकेली? हाँ अंकल आप क्या ढून रहे हैं? भूत भूत? यह क्या कह रहे हैं अंकल? अरे जो पलक जबकते ही गायव हो जाए वो भूता ही तो है ना? तू भिकर मत कर हम उका ढून लेंगे अंकल भाह जाडियों के पीछे कोई भूत नहीं है अरे तू भिकर मत कर आज हम उकार साक्षा दर्सन करके ही जाएंगे कि अंकल भाह जाएंगे कि इ्यक वो भाह जाएंगे कि अंकल बो भाह जाएंगे आय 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 अरी तो भूत नहीं हम्री तर्व मानूस है अरे इतने लंबे चोड़े तगड़े खूबसूराद नाव जबान हो यह बताओ हमसे डर के भाग कहे रहते है जी-जी मैन्य डराथ अंकल यह खुश्बु आपसे जडर की अर तुम मान गए चुप जी, जिंदेगी भर हमरी बीटिया की बाद मानोगे, जी अंकल, का नाम है तुआर, जी मनिश खन्ना, बंबई में जो सिल्क मिलके मालिक है न, जातिन खन्ना, उनी का बेटा हूँ, अरे तब तो कौन अ फिकर की बाद ना ही, है, ए देखो भाईया, हमरी तरफ से तो उन दोनों की साधी पक्की, ये हमरी तरफ से मिठी मिठी बलाई, ये खुसकब्री तो हम जानकी को जरूर देंगे, और सुनाओ, एक हपते के बाद हम जानकी को साध ले गर तुम्हें लेने आएंगे, त्यार है न? आच्छा, अंकल, क्या हो गया ये?